प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम उड़ान चरण टू के अंदर कक्षा सात विषय विज्ञान अध्याय पाँच अम्ल क्षारक और लवण की कार्यपत्रक हल करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो कक्षा के सभी बच्चे समूह में बैठे चर्चा करें कि खाने के फल तथा सब्जियों के स्वाद कैसे होते हैं तथा इसे निम्न सारणी में लिखें। जो फल और सब्जियां, जो फल अथवा कच्ची सब्जियां स्वाद में खट्टी लगती हैं, जो फल सब्जियां पदार्थ स्वाद में कड़वे लगते हैं, उनके घोल को छूने पर चिकने लगते हैं, तो यहाँ पर आपको उनके नाम लिखने हैं। तो यहाँ पर हम टमाटर लिख सकते हैं, टमाटर लिख सकते हैं, यहाँ पर हम करेला लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो खट्टी चीज़ें हैं बहुत सारी आप इनके उदाहरण लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम नींबू लिख सकते हैं, कच्चा आम लिख सकते हैं। तो कड़वी चीज़ों के आप इस तरफ लिख लेंगे और जो खट्टी चीज़ें हैं उनकी इधर लिख लेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, कार्यपत्रक दो। एक बात और बता देता हूँ, जो खट्टे होते हैं उसमें अम्ल होते हैं, तो अम्लों के कारण से इनका स्वाद खट्टा होता है और इनमें क्या होते हैं, अक्षार होते हैं। क्या होते हैं? अक्षारक या अक्षार होते हैं, ठीक है। आगे है कार्यपत्रक दो। आइए अब इन पदार्थों को बिना चखे तथा बिना छुए भी कुछ परीक्षणों से अलग करते हैं, अलग-अलग करते हैं। तो यहाँ कुछ फल व सब्जियों के रस निकालकर रसोई में कुछ पदार्थों का घोल बनाकर प्रत्येक को दो अलग-अलग परखनलियों में डालकर परखनली एक में हल्दी पाउडर, परखनली दो में लिटमस का घोल डालकर अवलोकन करें। उनके रंग में क्या परिवर्तन आया, इन परिवर्तनों की सारणी में लिखना है आपको, ठीक है। तो यहाँ देखो नींबू का रस, तो नींबू का रस प्यारे बच्चों कैसा होता है, खट्टा होता है, तो इसमें अम्ल होता है। क्या होता है? अम्ल होता है। तो अम्ल जो होते हैं वो हल्दी पाउडर के साथ कोई रंग नहीं देते, कोई बदलाव नहीं आएगा। लेकिन लिटमस पेपर, लिटमस घोल डालने पर रंग में परिवर्तन आएगा। अगर नीला डालेंगे तो नीले को क्या कर देगा, लाल कर देगा, तो नीला लाल में बदल जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या लिखेंगे, नीला। इमली का घोल, इसमें भी क्या होता है, यहाँ पर इसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा, तो ये भी सेम नीला लिटमस किसमें हो जाएगा, परिवर्तित, लाल में परिवर्तित हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, खाने का सोडा। तो यहाँ पर खाने का सोडा अगर हम हल्दी पाउडर पर डालते हैं तो ये लाल हो जाता है। कैसा हो जाता है, लाल। तो इससे हमें पता चलता है क्षारक है। इसमें क्या है, अक्षारक है।
और यहाँ पर लाल लिटमस है जो कैसा हो जाता है, नीला हो जाता है। तो ठीक है, लाल लिटमस नीला हो जाता है। सिरका में अम्ल है तो इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, नीले से लाल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर नीला किसमें बदलेगा, लाल में बदलेगा, ठीक है। चूने का पानी यहाँ पर लाल होगा हल्दी के पाउडर में, और यहाँ पर लाल से कैसा होगा, नीला होगा, ठीक है। साबुन का पानी भी यहाँ पर लाल होगा। आप देखते होंगे कई बार हल्दी जैसे सब्जी आपके कपड़ों पर, सफ़ेद कपड़ों पर गिर जाती है, जब साबुन से उसको उसको धोया जाता है तो वो दाग जो होता है वो लाल रंग का हो जाता है। तो इसका मतलब क्या, साबुन क्षारकीय होती है। तो यहाँ पर भी लाल से कैसा होगा, नीला। टमाटर के रस में अम्ल होता है तो यहाँ पर इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये नीले से लाल हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों, इस तरीके से हम हल्दी से भी और लिटमस पेपर से भी पहचान कर सकते हैं किसकी, अम्ल और क्षारक की। तो आज की क्लास में इतना ही, थोड़ा और बचता है, सॉरी, ये और कर लेते हैं हम आगे। इसके अतिरिक्त अन्य पदार्थों का परीक्षण भी कर सकते हैं। दैनिक जीवन में इस प्रकार के पदार्थों की उपयोगिता अथवा क्रियाओं के बारे में अध्यापक से चर्चा कर इस खोज के आधार पर निम्न प्रश्नों का उत्तर दें। अम्लीय वर्षा क्या है, इसका हानिकारक प्रभाव क्या है? अम्लीय वर्षा क्या है? तो प्यारे बच्चों मैं बता देता हूँ, वायु में CO2, NO2, SO2 आदि गैसें आदि गैसें वर्षा के वर्षा के जल से मिलकर अम्ल बनाती हैं, अम्ल बनाती हैं। इसे अम्लीय वर्षा कहते हैं, इसे अम्लीय वर्षा कहते हैं, ठीक है। तो अम्लीय वर्षा किसे कहते हैं पता लग गया। हानिकारक प्रभाव क्या है? अम्लीय वर्षा से, अम्लीय वर्षा से भवन, फसल व जंतुओं को हानि पहुंचती है, हानि पहुंचती है, ठीक है। हमें कभी-कभी खट्टी डकार क्यों आती है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ऐसा अपाचन के कारण होता है, अपाचन के कारण होता है। हमारे आमाशय में, हमारे आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक यानी एच सी एल अम्ल की अधिकता हो जाती है, अम्ल की अधिकता हो जाती है। ठीक है, इसे अपाचन कहते हैं। आगे है, अग्निशमन यंत्र किस प्रकार कार्य करता है? अग्निशमन यंत्र में, अग्निशमन यंत्र में मीठा सोडा, मीठा soda N A H C O three भरा होता है, जो एक क्षारक है, जो एक क्षारक है। गर्म होने पर, गर्म होने पर यह सी ओ टू छोड़ता है। ठीक है, जो आग के चारों ओर फैल जाती है और आग बुझ जाती है। ठीक है, लिख लोगे आप। हमारे दांतों के खराब होने की क्या वजह है? हमारे दांतों के बीच भोजन रहने पर, रहने पर जीवाणु अम्ल बनाते हैं, अम्ल बनाते हैं, जिससे दांत खराब हो जाते हैं, दांत खराब हो जाते हैं। ठीक है, तो ऐसा हम लिख सकते हैं। इसीलिए जो टूथपेस्ट इस्तेमाल किया जाता है वो अक्सर किया होता है इस अम्लीयता को उदासीन करने के लिए। ठीक है, तो हमारे दांतों के बीच भोजन रहने पर जो जीवाणु होते हैं अम्ल बनाते हैं, जिससे दांत खराब हो जाते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये था अध्याय पाँच अम्ल क्षारक और लवण जो हमने किया। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।